पांच मैचों में लगातार पांच जीत दर्ज करने के बाद आज भारतीय टीम का अगला मुकाबला इंग्लैंड से लखनऊ में खेला जा रहा था, जहां पर इंग्लैंड ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। इसलिए बेशक आज के मैच में यह भारतीय टीम के लिए एक अग्नि परीक्षा होने वाली थी, क्योंकि अब तक के पांचों के पांचों मैच में भारत ने चेज करते हुए यह सारा मैच जीता था। इसलिए आज पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम के लिए ये एक बड़ी अग्नि परीक्षा होने वाली थी। और दुर्भाग्य से कहिए कि आज जब भारत को पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला तो आज भारत को इतना स्लो पिच मिला जिस पे बल्लेबाजी करना काफी मुश्किल लग रहा था। भारत की तरफ से कप्तान Rohit शर्मा के साथ शुभमन गिल भारतीय पारी की शुरुआत करने मैदान पर आते हैं, जहां क्रिस स्टोक्स के ओवर में Rohit शर्मा ने बेहतरीन हवाई शॉट का दर्शन करवाते हुए उस ओवर से 18 रन बटोर लिए थे। लेकिन दूसरी तरफ शुभमन गिल शायद डेंगू की बीमारी से अभी तक कमजोरी महसूस कर रहे हैं और इसी कमजोरी में शुभमन गिल महज 9 रन बनाकर ही पवेलियन वापस लौट जाते हैं और इस तरह से शुभमन गिल के रूप में भारत को पहला झटका लगता है। शुभमन गिल का ये विकेट भारतीय टीम के लिए एक बहुत बड़ा झटका था और भारतीय टीम इस झटके से बाहर निकलने का प्रयास कर ही रही थी कि तभी भारतीय टीम को इसी झटके पे एक और झटका लगता है, क्योंकि टीम इंडिया का सबसे बड़ा खिलाड़ी विराट कोहली बिना खाता खोले ही पवेलियन वापस लौट जाते हैं। ऐसे में भारतीय फैंस को ऐसा लग रहा था कि श्रेयस अय्यर आज के मैच में कप्तान Rohit शर्मा के साथ मिलकर भारत की इस डूबती हुई नैया को जरूर बाहर निकालेंगे, लेकिन भारतीय फैंस का यह भ्रम बस कुछ ही देर के बाद पूरी तरीके से टूट करके बिखर जाता है, क्योंकि श्रेयस अय्यर मात्र 4 रन बनाकर एक बार फिर से छोटी गेंद में ही कैच आउट होकर के पवेलियन वापस लौट जाते हैं। लगातार बैक टू बैक 3 विकेट खोने के बाद भारतीय टीम पूरे तरीके से इस मैच में संकट और दबाव में आ चुकी थी और इसी दबाव को कम करने के लिए केएल राहुल के साथ Rohit शर्मा ने भारतीय पारी को आगे बढ़ाना स्टार्ट किया। यहां पर भारतीय टीम किसी भी हाल में इस साझेदारी को एक बड़ा साझेदारी बनाना चाह रही थी। यहां पर भारतीय टीम का सबसे पहला लक्ष्य यह था कि भले ही यहां पे रन नहीं बने, हमें इस पार्टनरशिप को लंबा लेकर के जाना है, इसे आगे तक लेकर के जाना है। और इस कोशिश में केएल राहुल ने कप्तान का भरपूर साथ दिया और धीरे-धीरे ये पार्टनरशिप आगे बढ़ती गई। और इसी दरमियान एक बेहतरीन चौके के साथ कप्तान Rohit शर्मा ने अपना अर्धशतक भी पूरा कर लिया। इन दोनों बल्लेबाजों के बीच लगभग 50 रनों की पार्टनरशिप भी हो चुकी थी। कप्तान Rohit शर्मा के अर्धशतक के बाद भारतीय टीम का जो रन रेट कछुए की चाल में चल रहा था वो अब तेजी से खरगोश बनकर के छलांग लगाने लगा था, क्योंकि बैक टू बैक दोनों छोरों से अब ये दोनों भारतीय बल्लेबाज अंग्रेजों के ऊपर काउंटर अटैक करना चालू कर दिए थे। लेकिन यहां से फिर केएल राहुल अपनी पारी को ज्यादा बड़ा नहीं कर पाते हैं और उनचालीस रन बनाकर के राहुल भी वापस पवेलियन लौट जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ से हमारा कप्तान Rohit शर्मा अंग्रेजों के लिए अभी भी काल बने हुए थे। यहां से कप्तान Rohit शर्मा ने इस मुश्किल भरे पिच में भी सत्तासी रनों की शानदार पारी खेली। साथ ही साथ सूर्य कुमार यादव ने भी उनचास रनों की एक अहम पारी खेली, जिसके कारण भारत ने निर्धारित 50 ओवर में 9 विकेट खोने के बाद दो सौ उनतीस रनों का टारगेट इंग्लैंड के सामने रखा। अब देखो भैया, वर्ल्ड कप के जिस मैच में लगभग यहां हर मैच में 300 प्लस का स्कोर यहां पे बन रहा था, ऐसे में भारत का ये दो सौ उनतीस रन डिफेंड करने के लायक तो नहीं था, बल्कि ये कहें कि ये एक तरफ से ये नामुमकिन सा लग रहा था कि भारतीय टीम इस टारगेट को डिफेंड कर पाएगी। लेकिन जो मुश्किल को, जो नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाए, वही तो अपनी भारतीय टीम है। इसी हौसले और इसी जज्बे के साथ, एक पॉजिटिव इंटेंट के साथ भारतीय टीम इस छोटे से स्कोर को डिफेंड करने के लिए मैदान पर उतरती है। और यहां पर शुरुआत में ही बूम बूम Bumrah ने कहर मचाते हुए बैक टू बैक दो विकेट चटकाए। यहां पर Bumrah ने पहले डेविड मलान को बोल्ड किया, उसके बाद इंग्लैंड की आन बान शान और जान जो रूट को एलबीडब्ल्यू आउट कर उन्हें पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। अब देखो भैया, यहां पर Bumrah ने तो अपना काम करके दिखा दिया था, लेकिन अब बारी थी mohamadshami की। और यहां पर mohamadshami ने भी किसी को निराश बिल्कुल भी नहीं किया। shami ने भी बैक टू बैक दो विकेट लिए। यहां पर shami ने इंग्लैंड के सबसे बड़े मैच विनर बेन स्टोक्स को पहले आउट किया, उसके बाद जॉनी बेयरस्टो को आउट करके बैक टू बैक दो विकेट लेते हुए भारत को चौथी सफलता दिला दी। लगातार चार विकेट गिरने से भारतीय टीम के जो दर्शक पूरी तरह से खामोश थे, उनमें अब जीत की उम्मीद जग चुकी थी। अब इस मैच में भारत पूरी तरीके से जिंदा हो चुका था। लेकिन अभी भी भारतीय गेंदबाजों का काम यहां पे पूरा नहीं हुआ था, क्योंकि अभी भी जॉस बटलर, मोइन अली और लियाम लिविंगस्टोन जैसे बल्लेबाजों का मैदान पे आना बाकी था। लेकिन भैया बटलर हो या शटलर हो, हमारे चाइना मैन कुलदीप के सामने किसी की कहां चलने वाली थी। हमारा चाइना मैन कुलदीप जैसे ही बटलर आया और बेचारा बटलर मुश्किल से 10 रन भी नहीं बना पाया था। यहां पर कुलदीप ने बटलर की बोलती बंद करते हुए बटलर को 10 रनों पे आउट करके उन्हें पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इसके बाद बचा हुआ काम मोइन अली को आउट करके एक बार फिर से एक shami ने पूरा किया। और जब हमारे भारतीय बल्लेबाज इतने शानदार फॉर्म में आ जाएं तो इंग्लैंड के बड़े से बड़े बैट्समैन जो काम नहीं कर पाए, वो भला टेलेंडर, इंग्लैंड के टेलेंडर क्या कर पाने वाले थे। भारत की खतरनाक और घातक गेंद-, गेंदबाजी के सामने अंग्रेजों ने मानो घुटने टेक दिए। और इस मैच में भारत ने शानदार जीत अर्जित करते हुए लगातार छह मैचों में ये भारत की लगातार छठी जीत रही। और इस हार के साथ ही भारत ने इंग्लैंड को इस वर्ल्ड कप से बाहर का रास्ता दिखा दिया था।
और भैया ये बेन स्टोक्स वही अंग्रेजों की टीम है जिसने पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत को हरा करके हमें वर्ल्ड कप से बाहर कर किया था। तो भैया हमारे पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का बेन स्टोक्स से हिसाब हुआ बराबर और भारत के लगातार छठे मैच में लगातार छठी जीत के नाम इस वीडियो को लाइक करते हुए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।